आपने कभी यह सोचा है मकडी जो होती है वो अपने जाले में खुद क्यों नहीं फसती तो मैं आपको अदादू मकडी जो होती है वो दो तरीकों के धागे का इस्तमाल करती है अपने जाल को बनाने के लिए जहां एक तरफ मकडी चिपचिपे धागे का इस्तमाल करती है अपने सिकार को फसाने के लिए वहीं दूसरी तरफ बिना चिपचिपे वाले धागे का इस्तमाल करती है अपने चलने फिरने के लिए इसके अलावा मकडी के पेरों में एक खास तरह की कोटिंग होती है जो उसे चिपचिपे धागे पर चलने में काफी मदद करती है और अपनी इसी खूबी के चलते मकड़ी अपने किसी भी सिकार को अपना सिकार बना लेती है